अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं पाए। पाए बनाने के लिए हमने लिए हैं एक जोड़ी पाए, यानी कि चार पाए लिए हैं। इसको हमने अच्छे से वॉश कर लिया है। वॉश करने के बाद अब हम इसको बॉईल करने जा रहे हैं। बॉईल करने के लिए हमने लिया है कुछ सामान। इसके लिए हमने लिए है चार छोटे साइज़ की प्याज ली है, तीन लहसुन की गांठ ली है, ये भी छोटे साइज़ की हैं, थ्री टेबल स्पून सौंफ ली है और थ्री टेबल स्पून साबुत धनिया लिया है, चार पाँच तेज़ पत्ते लिए हैं और ये नमक लिया है। मैंने साबुत नमक लिया है, आप चाहें तो पिसा हुआ नमक भी डाल सकते हैं। अब हम इसको बॉईल होने के लिए रखेंगे। इसके लिए हमने पाए को कुकर में पलट लिया है। अब इसके अंदर सामान डालेंगे। हम प्याज डालेंगे, लहसुन डालेंगे और जो हमने तेज़ पत्ते लिए थे वो भी डाल देंगे और अब नमक डालेंगे। अब देखिए सौंफ और धनिया बच गया है, आप चाहें तो ऐसे भी डाल सकते हैं, बाद में स्ट्रेनर की मदद से छान लें। मैंने एक पोटली में बांध के डाले हैं इसको। अब इसके अंदर डाल दिया है मैंने पोटली। अब इसके अंदर हम पानी डालेंगे। ये हमने एक जग भर के पानी डाल दिया। अब हम एक और जग भर के पानी डालेंगे इसके अंदर। अब कुकर के लिड को बंद करेंगे और वन विस्टल आने के बाद हम 25 मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पर पकाएंगे और जब तक कि हमारी गैस नहीं निकल जाती तब तक हम इसको खोलकर नहीं देखेंगे। अब हम देखेंगे 25 मिनट हो चुके हैं, इसकी गैस निकल चुकी है। अब हम इसको खोलकर देखेंगे। लिड हटाने के बाद अब हम चेक करेंगे स्पून की मदद से कि हमारे पाए अभी गले हैं या नहीं। एक फॉर्क लेंगे, फॉर्क की मदद से हम इसको चेक करेंगे। हम देखेंगे हमारे पाए अच्छे से गल चुके हैं। अब हमें इसे और गलाने की ज़रूरत नहीं है। 25 मिनट में पाए गल चुके हैं। अब हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं, जिसके लिए हमें चाहिए कुछ सामान। इसके लिए हमने लिए हैं तीन बड़े साइज़ की प्याज को हमने मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है। कुछ मसाले लिए हैं। छः टेबल स्पून हमने लिया है धनिया पाउडर, तीन टेबल स्पून हमने लिया है लाल मिर्च पाउडर, एक टेबल स्पून हमने लिया हल्दी और पाँच छः लिए हैं हमने तेज़ पत्ते। हमने लिए हैं दो मीडियम साइज़ की प्याज को बघार के लिए स्लाइस में कट कर लिया है और तीन टेबल स्पून भर के अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। ये गार्निशिंग के लिए अदरक, हरा धनिया और हरी मिर्च ली है।
अब हम एक भगोना लेंगे। भगोने के अंदर हमने फोर स्पून ऑयल डाल दिया है। ये भर के फोर स्पून ऑयल डाला है हमने। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। ऑयल को गर्म होने के बाद हम इसके अंदर तेज़ पत्ते डालेंगे और अब इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। ये जो हमने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है वो इसके अंदर डाल देंगे। अदरक लहसुन के पेस्ट को एक दो मिनट तक इस तरह से भूनेंगे ताकि अदरक लहसुन के पेस्ट की स्मेल निकल जाए। बस एक दो मिनट तक हमें भूनना है क्योंकि हमारा जो ऑयल है वो काफ़ी गर्म हो चुका है तो ये जल्दी एक दो मिनट में ही भुन जाएगा अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इसके साथ हम डाल देंगे इसके अंदर प्याज जो हमने मिक्सी में पीस कर रखी थी। प्याज को हमें कलर चेंज होने तक भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना, सिर्फ चार पाँच मिनट तक। अब हम देखेंगे हमारी प्याज का कलर चेंज हो चुका है। अब इसके अंदर जो हमने सूखे मसाले लिए हैं वो डालेंगे, धनिया, मिर्च और हल्दी पाउडर। मैंने इसके अंदर नमक नहीं डाला है क्योंकि मैंने बॉईल करते में काफ़ी सारा नमक डाला था। अब जब मैं पाए डाल दूँगी उसके बाद नमक को टेस्ट करूँगी। अब हम मसाले को भूनेंगे। मसाले को जब तक भूनेंगे जब तक मसाला हमारा अच्छे से भुन नहीं जाता और ऑयल जो है सरफेस पे आ नहीं जाता, जब तक हमें मसाले को भूनना है। मसाला जितना अच्छा भुना हुआ होता है खाना उतना ही अच्छा बनता है। अब हम देखेंगे सात आठ मिनट में हमारा मसाला काफ़ी अच्छे से भुन चुका है, ऑयल सरफेस पे आ चुका है। इसके बाद अगर हम इसको भूनेंगे तो ये नीचे लग जाएगा, ये फटा फटा हो चुका है। अब हमें इसके अंदर पाए डालने हैं जो हमने बॉईल करके रखे थे। मैंने फ्रिज में रख दिए हैं तो ये जम गए हैं। आपको अगर हाथ के हाथ बनाने हो तो आपके ये पाए जो हैं वो मेल्ट रहेंगे। मैंने फ्रिज में रख दिए थे इसलिए ये जम चुके हैं। अब मैंने इसके अंदर पलट दिए हैं। जब तक इसके अंदर खदबदी नहीं आ जाती तब तक हमें इसे पकाना है। अब हम खोल कर देखेंगे, पाए जो हैं हमारे मेल्ट हो चुके हैं, इसके अंदर खदबदी आ चुकी है। इस पॉइंट पर ये बन चुके हैं। इस पॉइंट पर हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और जो हमने अदरक, हरी मिर्च, हरा धनिया काट कर रखा था उसमें से हम आधा आधा इसके अंदर डाल देंगे। आधा हम इसके अंदर अदरक डालेंगे और आधी हम इसके अंदर हरी मिर्च डालेंगे और इसी तरह से हम थोड़ा सा इसके अंदर हरा धनिया लगा देंगे और आधा जो है हम ऊपर से गार्निशिंग के लिए छोड़ देंगे। अब हम तड़का लगाते हैं। तड़के के लिए हमने लिया है एक पैन। इस पैन को गर्म करने के बाद अब हम इसके अंदर तीन स्पून ऑयल डालेंगे। तीन स्पून ऑयल हमने डाल दिया है। अब इसको अच्छे से गर्म कर लेंगे। ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। जो हमने प्याज को काट कर रखा था वो इसके अंदर डाल देंगे। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है।
ज़्यादा डार्क नहीं करना, वरना पायों के अंदर कड़वाहट आ जाएगी। इसलिए हमें सिर्फ गोल्डन ब्राउन होने तक इसको प्याज को फ्राई करना है। चार पाँच मिनट बाद अब हम देखेंगे हमारी प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। इस पॉइंट पर हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और हम अपना तड़का उतार लेंगे। अब हम पाए खोलेंगे। पाए खोलने के बाद जो हमने तड़का तैयार करा है उस तड़के के अंदर हम वन टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर मिलाएंगे और तड़का लगा देंगे। तड़के से पायों में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब इसके अंदर हम वन टेबल स्पून गरम मसाला डालेंगे और इसके बाद अब हम इसको सर्व करेंगे। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। देखने के लिए थैंक यू।